नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका NewUTKARS IAS चैनल में। और आज का जो टॉपिक है वो है आपका हिंदी का प्रैक्टिस सेट वन। अब मैं जो भी प्रैक्टिस सेट करा रहा हूँ आपको, मैं हिंदी और रीजनिंग का आपको प्रैक्टिस सेट करा रहा हूँ और दोनों ही जो है आपको वन बाय वन आपको मिलता रहेगा आपके एग्ज़ाम आने तक। आपके एग्ज़ाम आने तक आपको ये सारे प्रैक्टिस सेट मिलते रहेंगे। और जो है आपका काम यह है कि आप इसको जो है अच्छे से देखिए, उसको किस तरह के क्वेश्चन आ रहे हैं उसको अच्छे से समझिए और निश्चित रूप से आपको इसमें से लाभ जरूर मिलेगा, इस चीज़ की मैं गारंटी देता हूँ। देखिए, जूनियर असिस्टेंट का जो के पर्पज़ से ही मैं ये जो प्रैक्टिस सेट मैंने स्टार्ट किया है और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं आज ये हिंदी का प्रैक्टिस सेट फर्स्ट, और रीजनिंग का भी आपके समक्ष आता रहेगा। हिंदी और रीजनिंग ये जो है आते रहेंगे, तो इसलिए आप लोग जो है अच्छे से देखिएगा और उसको प्रैक्टिस करिएगा। आइए स्टार्ट करते हैं। दुरात्मा, दुरात्मा में कौन सा उप-, उपसर्ग है? सबसे पहले तो आप खुद ही प्रयास कीजिए कौन सा हो सकता है। देखिए, दुर्हलंत, दुर, दुस या दुरा, कौन सा होगा? तो सही ऑप्शन हो गया आपका दुर, दुर, दुर्हलंत। तो दुरात्मा में दुर्हलंत जो है आपका उपसर्ग। मैं बता देता हूं क्योंकि मैंने आपको ये बता रखा है कि उपसर्ग वे होते हैं जो शब्दों के आगे लग करके उनके मतलब को परिवर्तित कर देते हैं। जो शब्दों के आगे लग करके उनके मतलब को परिवर्तित करते हैं वही उपसर्ग होते हैं, और जो पीछे लग करके मर-, परिवर्तित करते हैं वो प्रत्यय होते हैं। मैंने आपको बताया था, और साथ ही साथ मैंने आपको ये भी बताया था कि <clears throat> संस्कृत के और उर्दू के पांच उपसर्ग, ये सब मैंने आपको बता रखा है वीडियो में, आप लोग अच्छे से जा करके वहाँ डिटेल में पढ़ सकते हैं। तो ये हो गया दुर्हलंत। आगे है विपद जाल में कौन सी संधि है। तो देखिए, कभी भी अगर आपको संधि को पहचानना हो तो आप सबसे पहले उसको क्या कर लेते हैं, तोड़ लेते हैं दो ऑथेंटिक वर्ड में। तो जाइए विपद जाल को तोड़िए, देखिए यहाँ से, तो ये हो गया आपका विपत हलंत प्लस जाल, ये इसमें आपका ये टूट गया। तो जहाँ पे जब हलंत लग जाता है वहाँ पे व्यंजन संधि हो जाती है, तो यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा आपका व्यंजन संधि। बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एक विसर्ग संधि होती है दोस्तों, तो विसर्ग संधि में ये देखिए विसर्ग लग जाता है। जब आप, जब आप उसका संधि विच्छेद करें कि किसी भी शब्दों का, तो वहां पे वो विसर्ग का फॉर्मेट ले। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, मनोबल, तो मनोबल में मनः, मनः धन बल होता है, मनः धन बल होता है। तो देखिए मन में यहाँ पे देखिए ये विसर्ग लगा हुआ है, इससे हमको ये स्पष्ट हो जाता है, क्या स्पष्ट हो जाता है कि ये आपका मनोबल में विसर्ग संधि होगी। साथ ही साथ गुण संधि, गुण संधि में आप पहचान जाओगे जिन वर्डों में ए ओ आर आता हो वहां पे गुण संधि होती है, तो इसमें कोई कंफ्यूजन की बात नहीं है। जैसे एग्जाम्पल मैं दे दे रहा हूं, साथ ही साथ आपको और भी चीजें तैयार हो रही हैं, जैसे रमेश, महेंद्र, गणेश, राजर्षि। देखिए अब देखिएगा, रमेश मतलब रमे ए, देखिए ए आ रहा है तो यानी रमेश में कौन सी संधि हो गई, गुण संधि। देवेंद्र, देवेंद्र में ए आ रहा है, ए देवेंद्र ए, तो ये हो गया आपका गुण। राजर्षि में देखिए अर छिपा हुआ है, राजर्षि मतलब अर छिपा हुआ है, तो ये भी आपका गुण संधि हो गया। महोदय, महोदय में ओ छिपा हुआ, मैंने आपको बताया था जहां पर ए ओ और अर आप जब उच्चारण करें और ये शब्द आपके समक्ष आए तो वहां पे कौन सी संधि होती है, गुण संधि होती है। तो मैंने देवेंद्र, रमेश, महेंद्र, है ना, ओ में जैसे महोदय, है ना, इस तरह से अर में राजर्षि, राजर्षि में अर, महर्षि में अर, तो वहां पे गुण संधि होता है। व्यंजन बता दिया। वृद्धि में आपको ऑटोमेटिक लग जाएगा कि वृद्धि हो रही है, जैसे वैश्विक है तो वैश्विक, वैश्विक यानी शब्द में महामात्राओं की वृद्धि आपको देखने को मिलेगी। क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं। वाक्यों का वर्गीकरण कितने आधार पर किया गया है? तो वाक्यों का वर्गीकरण दो आधार पर किया गया। तो वाक्य कितने हैं? वाक्य के दो आधार पर हम भेद करते हैं, दो प्रकार के होते हैं। बट देखा जाए तो अर्थानुसार कितने होते हैं? तो अर्थानुसार जो है ये आठ होते हैं। ठीक है, तो अर्थानुसार आठ होते हैं और वाक्य के ऐसे नॉर्मल वे में दो भेद होते हैं। अलमारी कौन सी भाषा का शब्द है? तो अलमारी कौन सी भाषा का शब्द है? तो पुर्तगाली भाषा का शब्द है। तो अलमारी कैसा शब्द है दोस्तों? पुर्तगाली है। मैं जल्दी इसका एक अलग वीडियो बनाने वाला हूँ, पुर्तगाली और कौन सा अंग्रेजी है, कौन सा अरबी है, कौन सा फारसी है, इसका वीडियो मैं जल्द ही आपके समक्ष ले आऊँगा। बस बना रखा है, बस इस पर एक वीडियो ही बनानी है, मैं जल्द से जल्द उसको जो है बना दूंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। कौन सा शब्द तत्सम है? देखिए दोस्तों, सारे ही प्रश्न आए हुए प्रश्न हैं, आपको खुद भी लग रहा होगा, इसलिए प्लीज ध्यान से देखिएगा और पूरा वीडियो देखिएगा। तत्सम मतलब होते हैं, होता क्या है तत्सम मतलब? संस्कृत निष्ठ शब्द ही क्या कहलाते हैं आपके, तत्सम शब्द कहलाते हैं। तो इसमें पूछ क्या रहा है? इसमें पूछ रहा है कौन सा शब्द तत्सम है, तो पहचानिए, चार ऑप्शन है, माँ, मछली, देखिए लास्ट मछली है, फिर है अमूल्य और केला। कौन सा आपका तत्सम है? तो यहाँ सही आंसर होगा अमूल्य। क्या हो जाएगा? अमूल्य। अब और भी चीजें देख लीजिए, क्योंकि अमोल का होता है अमूल्य, अमोल का होता है अमूल्य, हम्म <clears throat> ये आपका तत्सम शब्द है, अमूल्य तत्सम शब्द है। बाकी सारे कैसे शब्द हैं? तद्भव शब्द हैं। कैसे? केला का होता है कदली, केला का क्या होता है? कदली। माँ का होता है मात्र, माँ का होता है मात्र, मछली का होता है मत्सर। तो इन जो ये चीजें मैंने बताई हैं, साथ ही साथ चार चीजें और तैयार हो गई हो गई। आगे बढ़ते हैं, तैयार होना चाहिए, मैक्सिमम प्रश्न आपके तैयार होने चाहिए, ये हमारा उद्देश्य है, हमारी टीम का यही उद्देश्य है कि आपका ज़्यादा से ज़्यादा लाभ सुनिश्चित हो। आइए आगे बढ़ते हैं। से किस विभक्ति का बोधक चिन्ह है? तो से किस विभक्ति का बोधक चिन्ह है? तो ये किसका है? आपादान का। से मतलब होता है अलग होने के सेंस में। मैंने इसकी वीडियो अलग से बना रखी है, आप जाकर के वहां पे अच्छे से देख सकते हैं। कारक मैंने बताया, फिर से एक हल्का सा मैं आपको बता देता हूं। कारक के आठ भेद होते हैं। कारक के कितने भेद होते हैं ये सबसे पहले जानिए, आठ भेद होते हैं। कर्ता ने कर्म को करण से के द्वारा, संप्रदान को के लिए, अपादान से संबंध, का की के रा री रे अधिकरण में पर। क्लियर हुआ? तो कर्ता यानी कि सबसे पहले जान गए आप, कारक के आठ भेद होते हैं। तो देखिए यहाँ पे अपादान बता देता हूं, क्योंकि से विभक्ति का अर्थ होता है अपादान से मतलब अलग से। जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूं आपको, जैसे पेड़ से पत्ते गिरे, तो पेड़ से पत्ते अलग होने के सेंस में है ना, मतलब पेड़ से जब पत्ता गिरा तो पत्ता पेड़ से अलग हुआ, तो अलग होने के सेंस में से का प्रयोग करते हैं। साथ ही साथ मैं कुत्ते से डर कर भागा, तो मैं भागा तो पर किससे डर के भागा? कुत्ते से डर के भागा, यानी कुत्ते से अलग होने के सेंस में यहाँ पे से का प्रयोग करते हैं। ठीक है, क्लियर हो गया। <clears throat> इसके बाद है आपका एक और है, ये भी जान लीजिए, संप्रदान। संप्रदान मतलब को के लिए, कर्ता ने कर्म को करण से कहता संप्रदान को के मतलब जब किसी के लिए कोई चीज किया, जैसे मैंने तुम्हारे लिए ये काम किया, को के लिए मतलब किसी के लिए जो किया जाए, है ना। कर्म जानने कर्ता कर्म को मतलब कर्म जिस पे फल हो रहा है, उसके बाद अधिकरण है, सॉरी ये अधिकरण है। अधिकरण में पर मतलब कि जैसे कि किताब अलमारी में है, किताब अलमारी में तो कहाँ पे? अलमारी में है, है ना। मेज पर पुस्तक रखी है, तो यहाँ पे अधिकरण मेज पर का प्रयोग करते हैं। अगला सवाल हमारा, उत्तम पुरुष सर्वनाम के किस भेद का प्रकार है? तो देखिए उत्तम पुरुष जो है पुरुषवाचक का प्रकार है, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि देखिए मैंने बताया था आपको अपनी वीडियो में, मैंने बना बता रखा है कि इसके बारे में, सर्वनाम के बारे में, सर्वनाम के छह भेद होते हैं, मैंने आपको बता रखा है। उसमें मैंने आपको बता रखा है, क्या बता रखा है? पुरुषवाचक के बारे में। तो पुरुषवाचक तीन प्रकार का होता है, उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष और अन्य पुरुष। उत्तम मतलब, उत्तम मतलब जो आपकी ओर चीजें इंडिकेट करे, जैसे मैं और हम, ये उत्तम पुरुष हो गया। मध्यम में जिससे, जैसे मैं आपसे बात कर रहा हूं तो आपसे बात कर रहा हूं, आप मध्यम पुरुष हो गए, यानी कि तुम, तू, आप। अगर मैं आपसे किसी थर्ड पर्सन की बात करता हूं तो यह, वह, वे, ये सभी चीजें मैंने आपको बता रखी हैं। वीडियो में जाकर के आप अच्छे से, प्लेलिस्ट में जाकर के आप अच्छे से देख लीजिए। साथ ही साथ निश्चयवाचक में यह, वह का प्रयोग होता है, जैसे यह कोई नया काम नहीं है, यह मेरी पुस्तक, निश्चय मतलब कंफर्मेशन को दर्शाता है। संबंध में जैसे जो सो, जो मेहनत करेगा वो फल पाएगा। इस तरह से सारी चीजें बहुत ज्यादा बताऊंगा, वीडियो लंबा हो जाएगा, आप लोग प्लीज प्लेलिस्ट में जाकर के और अच्छे से देख लीजिए।
तन, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है तन। तन शब्द का लिंग निर्धारण करें, मतलब ये पुल्लिंग है, स्त्रीलिंग है, उभयलिंग, कैसे? तो मैंने आपको इसका भी वीडियो बना रखा, आप जाके प्लेलिस्ट में चेक करिए। मैंने क्या बताया था, मेरा या मेरी या अच्छा या अच्छी, तो क्या कहते हो, मेरी तन अच्छा है, नहीं ना, आप कहते हो कि मेरा तन अच्छा है, मेरा तन, मेरा नहीं है कि मेरा तन बदन जल रहा है, तो मेरा है ना, तो जहां मेरा होता है वहां पुल्लिंग होता है, जहां मेरी होता है वहां स्त्रीलिंग होता है, तो मेरा है मतलब यहाँ क्या होगा, पुल्लिंग होगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसी मतलब इसी तरह का क्वेश्चन आपको वहां पे कंफर्म देखने को मिलेगा। क्लियर है? हिंदी का एक, एक महत्वपूर्ण जो है वेटेज है दोस्तों, इसलिए आप इसको नजरअंदाज नहीं कर सकते हैं। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। <clears throat> शब्द यदा कदा का अर्थ क्या होता है? शब्द यदा कदा का अर्थ क्या होता है? तो देखिए यदा कदा का अर्थ होता है जब, यदा मतलब जब और कदा मतलब कब। बट थोड़ा सा इसमें क्या है, थोड़ा सा इसमें वो है कि यदा कदा, अगर, अगर अलग अलग सेंस में आप लेते हो तो यदा कदा जब कब है, बट अगर सम्मिलित रूप से देखा जाए तो जब तब भी होता है। तो थोड़ा सा इसमें वो है, आयोग ऐसे केसेस में क्या होता है और नंबर दे देता है, थोड़ा सा इस क्वेश्चन में थोड़ा सा वो है, बट याद रखिए आप दोनों ही अर्थों को याद रखिए। फिर हमारा इस वीडियो का लास्ट सवाल है चंद्रप्रिया। तो चंद्रप्रिया किसका पर्यायवाची है दोस्तों? पर्यायवाची भी अच्छे से कर लीजिएगा, पर्यायवाची भी अच्छे से कर लीजिएगा। तो चंद्रप्रिया किसका पर्यायवाची है? कुमुदनी का पर्यायवाची। किसका है दोस्तों? कुमुदनी का पर्यायवाची है। बहुत ही इंपॉर्टेंट, कुमुदनी का पर्यायवाची है चंद्रप्रिया। तो ये देखिए प्रैक्टिस सेट था तो इसमें 10 क्वेश्चन ही, बट इसके पीछे मैंने आपको कम से कम कुछ नहीं तो 30 से 35 सवाल मैंने कराए। तो इसी तरह से आप सहयोग कीजिए, मैं और अभी आपको अच्छे से क्वेश्चन कराऊंगा। अगला जो है वीडियो फिर आता रहेगा, इसी तरह हिंदी और रीजनिंग की वीडियो इसी तरह चलती रहेगी। मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।